गजब, रियली ब्यूटिफुल सभी में मजाग नहीं, इधर मत जाएए यह आखरी वाटरफॉल है, सामनी जो आप देख रहे हैं बहुत सुंदर नजारा है दोस्तों, वाटरफॉल का और बारिश में यातरा के मजा भी दुपना हो जाता है दोस्तों, आजकल इनसान बहुत प्रेशर में जी रहा है, तनाव में जी रहा है परिबार का प्रेशर, जोब का प्रेशर, चिंता, तनाव, डिफ्रेशन कैसे इनसे मुक्त हो, सुकुन कैसे मिले इसके लिए आपको एक अलग जहां में जाना पड़ेगा बिल्कुल प्रकरती के सानिथे में, बिल्कुल जहां पर जन्नत हो, स्वर्ग का नजा रहा हो और उसी के तलास में हम आपके सहायता कर रहे हैं दोस्तों, नमस्कार आपके अपने यूट्यूब चैनल भारत दर्शन ब्लॉक पर बिहार के सरवस्रिष्ट वाटरफॉल की यात्रा में, अध्भुत यात्रा में आपका स्वागत है दोस्तों, कैमोर करकटगट वाटरफॉल की यात्रा करने के बाद अब हम भबुआ से 9 किलोमेटर दोर भगवानपूर आ गए हैं और यहीं भगवानपूर से ही मुंदेश्वरी धाम जाने का रास्ता है मेरे पीछे आप देख रहे हैं गेट भी बना हुआ है और यहां से हम अध्वरा मार्ग पर तिलहार कुंड की आत्रा करने वाले हैं दोस्तों तिलहार कुंड वाटरफॉल चारो तरफ फरी भरी वादियों खुबसूरत वादियों पहाड़ों से घीरा हुआ सैक्रो फिट से जब ज़रना गिरता है तो उससे देखना एक सुबसूरत आहसाफ देता है बिल्कुल स्वर्ग सा नजारा है दोस्तों तिलहारकुंड वाटरपॉल का आप देखेंगे तो जिन्दगी में पहली बार वैसा द्रिश्य देखेंगे बिल्कुल आपका जो चिंता है जो तनाव है डिप्रेशन है उससे मुक्ष हो करके आपको सुकून मिलेगा दोस्तों आ यात्रा रुमांच से भर देने वाला होता है तो वह यात्रा भी हम आपको दिखाएंगे तो चलिए अधुच शांदार अब तक का सबसे बेश्ट भारत दर्शन ब्लॉग पर तिलहारकुंड वाटरफॉल की यात्रा सुरू करते हैं और सामने आप देख रहे हैं भगवान पूर चौरा है यही पर भिम्राव अमबेडकर का समारक दी है और यहां से अधौरा 44 किलोमीटर दूर है और तेलहारकुंड यहां से 23 किलोमीटर दूर है दोस्तों बहुत ही रुमांचकारी यात्रा हमारी यहां से सुरू होने वाली है पूरा वीडियो जरूर देखिएग दोस्तों भगवान पूर से तिलहारकुंड वाटरफोल की यात्रा करते समय दोस्तों तेज बारिस हो गई है और बारिस में यह यात्रा का मज़ा भी दुबना हो जाता है बहुत इस शांदार यात्रा आपको दिखाने वाले हैं दोस्तों अब हम भगवान पूर से चेक पोस्ट आ गए हैं मेरे पिछे आप देख रहे हैं बन विभाग का चेक पोस्ट और यहीं से अधोरा का पहाड सुरू होता है उचे उचे पहाड और पहाडों के बीच से गुजरते हुए घुमाओदार सरके उनसे यात्रा करना बि अब रूमाज से फरू उठेंगे जब इस पूरी आत्रा को आप देखेंगे चलिए भारत अगे आगे अगे बिलकुल ही गुमाओदा और सडके आं दोस्तों आप देख रहे होंगे बिलकुल जलेबी के तरह और यहां पर बड़ी सा उधानी से आपको बाइक या फोर विलर चलाना पड़ेगा और यहां पर आप गजब दोस्तों अब हम मुसहरवा बबाबा आगे हैं सामने आप देख रहे हैं यह रास्ते के पड़ता है तो तिलहार कुण्ड यात्रा में पहला पड़ाव हमारा आच चुका है मुसहरवा बबा सामने आप देख रहे हैं छोटा सा मंदिर है और यह पुजारी जी हैं अभी यहां से हम लोग परसाद लेंगे और उसके बाद हमें आत्रा सुरू करेंगे यहां से तक्रीबन आधा किलोमेटर दूर है दोस्तों अब भारत एक्स्प्लोरर के साथ हम अभी धर्ती माता मंदिर के आत्रा कर रहे हैं और यहां पर आप देख रहे हैं कुछ लोग माता का दर्शन करने के लिए आये हैं लेकिन सेल्फी ले रहे हैं दर्शन करने के वज और द्षायर आम कर चरिए धर्थी माता मंदिर की आत्रा करने के बाद आगे तारकुड कि आत्रा धूर करते हैं ऐसा धिसे है मेरा सामने आप देख रहे हैं, यह स्टैंड है, बस स्टैंड है, आटो स्टैंड है, और यहां से राइट साइड चलना है, बिल्कुर सामने आप देख रहे हैं, मेन गेट, यहां से तक्रिबन एक किलोमेटर दूर है तिलहार कुंड वाटर फॉल, और आपको एक पूल पार करना पड़ेगा और जो नदी आप देख रहे हैं दुर्गावती नदी से होकर के पानी आ रही है और यही पानी आगे चल करके तिलहार कुंड वाटरफॉल के रुप में गिरता है दोफ्तों और पूल पार करने के बाद आपको आगे राइट मुड़ना है और दोस्तों थोड़ी देर में तिलहार कुंड हम पहुंचने वाले हैं वाटरफॉल पहुंचने वाले हैं बिल्कुल सामने ही तिलहार कुंड वाटरफॉल है और अभी हम उपर का नजारा देखा रहे हैं आपको लोगों को इंजवाय करते हुए आप देख रहे हैं प्रकृती का खुबसुरत नाजारा और इन प्रकृती की खुबसुरत नजारों के एंजाय करते हुए अक great कि तना अनन्दा रहा है तिलार कुंड है अर्य पहुत अनन्दा रहा है बहुत मुझा है तेनन दिल तेक्यान सब्सके है तो आ वाहू दोस्तों अब हम भबुआ से कैमुर का जन्नत तिलहार कुंड वाटरफॉल आ चुके हैं प्रकुर्ती की गोद में बसे हरी भरी रमनिक वादियों के बीच में फॉल और कुंड बहुत खुबसूरत है दोस्तों और दूर से जर्ना को देखना एक खुबसूरत एहसाह देता है और अभी हम इस वाटरफॉल में शनान करेंगे हलाकि बड़ा रिस्क है कब पानी बर जाए और सीधे आप कुंड में चले जाएंगे हड़ी का भी आपता नहीं चलेगा लेकिन हम आपके लिए रिस्क जरूर लेंगे क्योंकि भारत दर्शन ब्लोग रिस्क के लिए ही जान जाता है तुछली स्वाल में शनान करते हैं उसकी बाद आपको स्वर्त का नजारा दिखाते हैं कि अज़ाए पानी बढ़ सकते हैं दोस्तों पानी बढ़ सकते हैं हट जाए होँआ से आप देख सकते ही यह सरगें तो सीरे यह खाई में कि पानी बढ़ सकते हैं अश्या कि आख अश्या में अश्या नजा के इधार मत जाए है हमाओ दोह तो तिल्हार कुंड वाटरफॉल में अस्नान करके काफी मजा आरहा आ रहा है और प्रकृति के सानेजी में आनन्द मिलता ही आप एक बार प्रकृति के सानेजी में आकर देखिए तो जगा हरी भरी वाजियों के वीच में जंगलों में वाटरफॉल में आपको रियल में बहुत आनद मीड़ेगा और यहां तिलहार कुन वाटरफॉल में नज्वाइब करते हुए प्रेटकों से अभी हम बात करेंगे कितना मजा आ रहा है कैसा कितना खुशूर जगा है अधर लोग जो है नानिताल मसुरी जाते हैं उसके मुकाबले का जगा है उसके मुकाबले बहुत अच्छा है विःटक अस्थल है और यहां पर देवास्था जो चाहिए ओ नहीं अभी सरकार के द्वारा हो पाया है हम यही अच्छे नेताओं से कि तुछ यहां पर अच्छा करें और इसको आगे बढ़ाने की कोशिस करें और हमारा अध्या अस्थान हो जो बिहार में नहीं है इतना खुब्धाव का अभाव के चक्कर में यहां पर लोग आना पसंद नहीं करते हैं काफी डर भी यह भी लोगों क सुरच्छा तो कुछ है नहीं सुरच्छा पर सरकार को ध्यान देना चाहिए और उसके हैं विकास फेज़ान देत तो आफी अच्छा पिकटिका संदर सब को देखने को मिलेगा है कि आंक द्रिश्य कैसा है बहुत ही सुंधर है और यहां इतना शुंदर रहे हमको नहीं वाटरफॉल बहुत ही खुब्सुरत नजा रहा है बिल्कु पास से आपको दिखा रहे हैं और इसमें अफनान करने में बहुत आनन्ड आया और दोस्तों अब हम आपको दिखाएंगे तिलहार कुंड जहां पर वाटरफॉल का पानी गिरता है काफी उचाई से बिल्कुर नजदीग से आपको दिखाएंगे रिस्क लेकर दिखाएंगे दोस्तों यह आखरी वाटरफॉल है सामनी जो आप देख रहे हैं यहां का नजारा भी बहुत खुशुरत है और यहां आप देख रहे हैं पानी नीचे गिरता है बिल्कुल पास से आपको दिखाएंगे और वाटरफॉल का पानी जो नीचे गिर रहा है बिल्कुल धूआ जैसा प्रतीत हो रहा है दोस्तों बिल्कुल रिस्क लेकर हम आपको दिखा रहे है नीचे का सीन और दोस्तों हम दूसरे तरब से तिलहार कुंट आपको दिखा रहे हैं और इधर में बहुत रिस्क है नीचे का दिखाना खत्रे से खाली नहीं है धज़व बहुत सुन्दर नदारा है दोस्तों वाटरफॉल का और बिल्कुल सामने आप देख रहे हैं बड़ा सा चटान उस चटान पर चलेंगे और वहां से आपको कुंट का नजारा दिखाएंगे चारों और का द्रिश दिखाएंगे दोस्तों और दोस्तों अब हम उस चटान से आपको दिखा रहे हैं दूर से तिलहार कुंट वाटरफॉल का नजारा गजब रिली ब्यूटिफुल बहुत ही सुन्दर यहां से द्रिश दिखाए पड़ रहा है दोस्तों तिलहार कुंट वाटरफॉल का और क्वाटर कुंड का और नीचे की जो ग्रिनरी है बहुत ही खुबसूरत लग रहे हैं दोस्तों दोस्तों अभी हम आपको दिखा रहे हैं तिलहार कुंट वाटरफॉल और आस पास का नीचर का नजारा दोस्तों बहुत खुबसूरत है स्वर्ग से कम नहीं है यहां का जो नजारा है यहां का जो द्रिश्य है अगर आप आएंगे तभी इसको फिल कर पाएंगे और समाज में रहते हुए बहुत तरह के थनाओ टेंसन चिंता से व्यक्ति ग्रसित रहता है काम का प्रेसर परिवार का प्रेसर तो अगर आप प्रकृति के सानिध्य में आते हैं यहां आते हैं या किसी भी वाटरफॉल में आते हैं तो आपको सुकून मिलेगा आपकी जितनी भी चिंताएं हैं जो अवसाद है डिप्रेसन है वो तक्षंड खतम हो जाता है और प्रकृति के सानिध्य में जब आते हैं तो आप बिल्कुल सत्य के करीब आते हैं अभी जो जिन्दगी आप जी रहे हैं पूरी तरह जूट की जिन्दगी है आपकी कलपनाओ की जिन्दगी है जो आपको बच्पन से सिखाया गया है वो आप सीख रहे हैं उस जिन्दगी को आप सचा मान रहे हैं और इसी अधार पर आपने अपनी माननेताइं बना ली हैं चाहे धरम की माननेता हो, चाहे इश्वर की माननेता हो, या देवी देवता की माननेता हो, अगर आप नेचर की करीब आएंगे, तो जब सचाई की करीब आने लगेंगे, तो जुटे माननेताओं से आप मुक्त होने लगेंगे, और धरम के नाम पर जो कटरता है, धरम के नाम पर जो अंद विश्वा से समाज में उससे आप मुक्त होने लगेंगे और जब आप सत्य के करीब आने लगेंगे तो जो परम सत्य है जिसे हम इश्वर कहते हैं आप उसके भी करीब आने लगेंगे आपका जीवन सभी प्रकार के बुराईयों से मुक्त हो जाएगा आप निर और आप कहां देखना चाहते हैं, कहां घुमना चाहते हैं, ओभी हमको सजिश्ट जरूर कीजिएगा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद,